नमस्कार, मैं सुरेश कुमार। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो आज हम बात करेंगे जो कि बहुत सारी जो anganwadi Workers हैं वो पूछती रहती हैं कि वो तो अपने poshan tracker में जो फ़ोटो है वो अपलोड करती हैं, लेकिन जो मेन आईडी है, जो सीडीपीओ वाली आईडी है जिसको हम मास्टर आईडी बोलते हैं, उसमें वो रिफ्लेक्ट नहीं होती हैं, इसका क्या काज है। तो जैसे यही मैं देख रहा था, ये जो हम मैंने मास्टर आईडी खोल के रखी है, जहाँ पे मॉर्निंग स्नैक्स दिया गया, सबसे पहले दिया गया सेक्टर है, आंगनवाड़ी सेंटर है, कितने ओपन हुए हैं, बच्चे कितने हैं, कितने बच्चों ने अटेंड किया है, मॉर्निंग स्नैक्स कितनों को दिया गया है, एचसीएम कितने कितनों का है। तो इमेज कैप्चर्ड जे मैक्स जे मैक्सिमम आंगनवाड़ी सेंटर्स का नहीं आ रहा है। जैसे मैं एक सेक्टर देख रहा हूँ जहाँ जो सेक्टर बमलिया है, इसमें 28 आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं और जो इमेज कैप्चर्ड है जे चार ही आंगनवाड़ी सेंटर्स की आ रही है। उसके बाद जैसे बजवाल में देख रहा हूँ सेक्टर है, इसमें जो इमेज कैप्चर्ड तीन ही आंगनवाड़ी सेंटर्स की आ रही है, हालांकि जो टोटल आंगनवाड़ी सेंटर है जे पैंतीस आंगनवाड़ी सेंटर हैं। अगर हम इसी प्रकार जो चन्नी पराट जे सेक्टर है, जहाँ पे देखें कि जहाँ पे चौबीस आंगनवाड़ी सेंटर हैं, उसमें से जो इमेज कैप्चर्ड आ रही है एक ही आ रही है। इसका ये मतलब निकाला जाता है कि जो anganwadi Workers हैं उन्होंने इमेज कैप्चर नहीं की है। तो लेकिन anganwadi Workers जो हैं वो अपनी तरफ से कहती हैं कि हमने तो इमेज कैप्चर की थी, वो स्क्रीनशॉट खींच के भी जो ग्रुप में डालती हैं कि देखो जी हमने इमेज कैप्चर कर दी थी, फिर भी जो है ये जो मास्टर आईडी है उसमें रिफ्लेक्ट क्यों नहीं कर रही है। क्योंकि जो भी हम अटेंडेंस करते हैं आंगनवाड़ी वर्कर के poshan tracker में और जो इमेज कैप्चर वगैरह करते हैं वो पूरी जो डाटा है वो दूसरे दिन रिफ्लेक्ट हो जाता है सीडीपीओ वाली आईडी में। तो इसमें आपने क्या करना है, जैसे अब anganwadi Workers के लिए है, हम दो मिनट के लिए poshan tracker में ही चलते हैं। तो जैसे poshan tracker में आप देखते हैं कि हम डेली ट्रैकिंग पे क्लिक करते हैं, तो जहाँ पे आंगनवाड़ी सेंटर स्टेटस ओपन है, तो जो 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 इमेज कैप्चर जहाँ पे नहीं हुई है, हम जहाँ पे जो है जैसे ही क्लिक करते हैं, जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो जहाँ पे लिखा हुआ है कैप्चर आंगनवाड़ी सेंटर फ़ोटो, ये जो आंगनवाड़ी सेंटर का फ़ोटो कैप्चर करना होता है ये डेली बेसिस पे कैप्चर करना पड़ता है। जहाँ पे लिखा है कि capture any one activity such as providing HCM distribution, जब आप हार्ड कुक्ड मील दे रहे होते हैं, जब मॉर्निंग स्नैक्स दे रहे होते हैं, जहाँ प्री स्कूल जो एजुकेशन पढ़ा रहे होते हैं, तो kindly include children who are at the anganwadi centre. जब भी आप पिक खींचेंगे वहाँ पे आंगनवाड़ी वर्कर, जहाँ anganwadi helper और जहाँ बच्चे भी होने चाहिए। तो जहाँ पे आपको बताते चलें कि ये मैंडेटरी है जो पिक्चर कैप्चर करना। अब हम मेन क्वेश्चन पे आते हैं कि ये क्यों नहीं अपलोड होती है। तो हम जहाँ पे दो मिनट के लिए क्लिक करते हैं, तो जहाँ पे अगर हम जीपीएस कैमरा पे जाते हैं, जहाँ पे टाइम लग रहा है, हाँ, जहाँ पे लिखा है कि to for better experience turn on device location which uses Google location services. आपने क्या करना है कि जो डिवाइस लोकेशन है उसको ओपन करना है। जहां most of the anganwadi workers क्या करती हैं कि जो डिवाइस लोकेशन को ओपन नहीं करती हैं, नो thanks पे कर देती हैं। अगर आप नो thanks पे करेंगे उस सिचुएशन में क्या होगा, बेशक आप फोटो कैप्चर कर देंगे लेकिन वो सीडीपीओ वाली आईडी में रिफ्लेक्ट नहीं होगा। इसका जो फोटो कैप्चर करने का मतलब ये है कि जो आपने जो आंगनवाड़ी सेंटर की लोकेशन दी हुई है वहाँ ही आप फोटो कैप्चर, क्योंकि आपके आंगनवाड़ी सेंटर की जो लोकेशन है वहाँ ही आप अपना जो फोटो है वो कैप्चर करेंगे। और उस समय आपने क्या करना है कि डिवाइस की लोकेशन, जैसे आप जहाँ पे क्या करती हैं आंगनवाड़ी वर्कर नो thanks कर देती हैं, आपने जहाँ पे करना है डिवाइस लोकेशन ओके करना है। फिर आपने क्या करना है, डिवाइस लोकेशन पे चले जाना है और फिर ये जो जीपीएस है जब ओके करेंगे तो जीपीएस ऑटोमेटिकली जहाँ पे जो जीपीएस दिख रहा है, कई बार लिखा होता है लोकेशन आइकॉन में, कई बार जीपीएस लिखा होता है। तो आपने क्या करना है, इन आइकॉन्स पे जाके जो लोकेशन ऑलरेडी ओपन करके रखनी है, पहले ही ओपन करके रखी रखनी है। तो अगर आप लोकेशन ओपन करके जो फोटो है वो क्लिक करते हैं तो आपका जो फोटो है वो सीडीपीओ वाली आईडी में रिफ्लेक्ट हो जाएगा। अगर आप लोकेशन ओपन नहीं करेंगे तो क्या होगा, क्योंकि जो ऐसे आप टेम्परिंग कर सकते हैं। अगर आप लोकेशन नहीं होगी तो आंगनवाड़ी वर्कर, कोई भी आंगनवाड़ी वर्कर पहले दिन का फ़ोटो खींच के दूसरे मोबाइल में जाए, दूसरे मोबाइल में फ़ोटो रख के, तो वो क्या करेंगे, जूम करके तो एकदम वहाँ पे फ़ोटो क्लिक कर देंगे। लेकिन जहाँ पे जो लोकेशन का है उसका यही है कि इसमें कोई टेम्परिंग नहीं हो सकती है, ये ऑटोमेटिकली लोकेशन आ जाती है। और ये लोकेशन वही होनी चाहिए जहाँ पे आंगनवाड़ी सेंटर लोकेटेड है, क्योंकि आंगनवाड़ी सेंटर में भी आप देखेंगे कि जहाँ पे poshan tracker में ही भी है कि आंगनवाड़ी सेंटर की लोकेशन का ऑप्शन है और वहाँ पे जो आंगनवाड़ी सेंटर की लोकेशन वो है वो फीड है। तो आपने क्या करना है कि जब भी फोटो खींचना है, जब भी क्या आपने रोज़ के ही फोटो खींचना है आंगनवाड़ी सेंटर का, और जब भी आप अपलोड करें वो फोटो खींच के, वो वाला जो फोटो है वो वहाँ पे बच्चे भी होने चाहिए और आंगनवाड़ी वर्कर और हेल्पर भी होनी चाहिए। हो सकता है वहाँ पे कई कभी कहीं कभार anganwadi Workers क्या करती हैं, कहीं मीटिंग वगैरह में होती हैं, तो इस केस में आंगनवाड़ी हेल्पर वहाँ होनी चाहिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि रिफ्लेक्ट क्यों नहीं हो रही है, उसका आंसर क्या है। उसका आंसर ये है कि आपने जीपीएस सिस्टम जो जीपीएस है जहाँ जो लोकेशन है उसको ऑन नहीं किया होता है। तो जैसे ही जब भी आप फ़ोटो कैप्चर करें आप अपना जीपीएस या लोकेशन को ऑन करके रखें। अगर आप जीपीएस लोकेशन को ऑन करेंगे वो वाली जो पिक जो कैप्चर होगी वो वाली जो पिक है वो आपके जो जो मास्टर आईडी है, कहने का मतलब ये है कि जो सीडीपीओ वाली आईडी है दूसरे दिन वहाँ पे वो जो फ़ोटो है वो रिफ्लेक्ट आ जाएगी और उसमें जो है वो नंबर वहाँ शो होगा कि इस आंगनबाड़ी वर्कर ने आंगनबाड़ी ये फ़ोटो खींचा था, जो इमेज कैप्चर की थी। और जहाँ पे लिखा है कि जो इमेज कैप्चरिंग है वो मैंडेटरी है, जे सरकार की तरफ से भी कहा गया है, मिनिस्ट्री की तरफ से कहा गया है कि जो इमेज कैप्चरिंग है मैंडेटरी है। तो आपने क्या करना है कि जब भी आप इमेज कैप्चर करें तो आपने जीपीएस जो लोकेशन है उसको ऑन रखना है। तो I think कि अब इसमें कोई कन्फ्यूज़न वगैरह नहीं रहा होगा। तो आज के लिए इतना ही था, धन्यवाद।